सुर्वी मुझे बहुत मारा है आज दोसने आज भी अब तुम्ही बताओ मैं क्या करूँ मेरे पास कोई और रास्ता भी नहीं है मैं अपनी जिन्दगी से इस कदर तंग आ चुकी हूँ कि जी मैं आता है कि खुद को खत्म कर लूँ अब तुम ही बताओ कि हम औरतों की जिन्दगी में क्या इही सब लिखा है कि हम सारी जिन्दगी अपने पती की मार खाते रहें मुझे रोज रोज यूँ तुम्हारे घर आना अच्छा नहीं लगता अब तुम्हारा आस्रा ना होता तो मैं अब तक खुद को खत्म कर ली होती मैंने अपनी बहन अर्चना का हाथ पकड़ लिया था और बोली खबरदार जो तुने अपने मुझे ऐसी बात कही भगवान ना करें तुम्हारे साथ ऐसा कुछ हो मैं रवी से बात करूंगी वो आस्रा तोस को समझाएंगे अर्चना मेरे गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी रोते हो उसने कहा मुझे तुम्हारे पती से बहुत सर्माती है वो भी क्या सोचते होंगे कि ये हर वक्त हमारे घर आई रहती है नहीं अर्चना रवी ऐसे नहीं है ओ ऐसा कुछ भी नहीं सोचते है अर्चना तुम अपने पती से तलाक क्यों नहीं ले लेती जान छुड़वाओ ऐसे इंसान से उसने तुम्हें दिया ही क्या सिवाए मार पीट के क्या पता भगवान ने तुम्हारे लिए कुछ अच्छा सोच रखा हो अर्चना बड़ी अजीब निगाहों से मुझे देखा और कहने लगी सुर्भी तलाक लेकर मैं जाओंगी ही कहां मेरे पास तो कोई ठीकाना भी नहीं है उसकी बास सुनते ही मैं खामोस हो गई आखिर वो ठीक ही तो बोल रही थी अच्छा ठीक है उठकर मुझे हाथ दो लो मैं तुम्हारे लिए खाना लगाती हूँ यही कह कर मैं किचन में खाना निकालने आ गई मैं खाना निकाल ही रही थी कि अच्छानक रवी भी घर पर आ गए रवी के आते ही मैंने देखा अर्चना रो रोकर रवी से अपने पती आज तो इसकी सिकायत कर रही थी रवी उसे तसलियां दे रहे थे खाना खाने के बाद रवी बाहर चले गए और अर्चना के पती का भी फोन आ गया था वह गुस्से में अर्चना से बोले जल्दी घर आओ नहीं तो मैं तुम्हारा ओ हस्र करूंगा जो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा अर्चना ने जब ए बात मुझे बताई तो मैं गुस्से से बोले अर्चना तुम्हारा पती तुम्हें इसलिए मारता पीटता है क्योंकि तुम उसके धमकियों में आ जाती हो एक बार उसके सामने अपने अकड दिखाओ तो वो सुधर जाएगा अर्चना ने कहा असुर भी अगर हमारे माबाब जिंदा होते तो तो मैं जरूर उसे अकड दिखाती पर मैं बहुत बेबस हूँ मैं तो हर रोज बस भग्मान से यही दूआ करती हूँ कि मेरे पती को सत्बुधी दे ताकि मेरे जिंदगी किसी तरह गुजर सके अर्चना की बात सुनकर मेरा दिल बहुत दुखता था पर मैं चाह कर भी अपनी बहन की तकलीफें दूर नहीं कर सकती थी अर्चना के जाने के बाद मैं कीचन में आ गई और बरतल समेटने लगी मगर मेरी तवियत कुछ खराब लग रही थी मुझे लगा कि अपनी बहन अर्चना के बारे में सोचने से मेरे साथ ऐसा हो रहा है मेरा दिल घबडा रहा था और मैं मुझे चक्कर आने लगा मैं सारे काम को छोड़ कर सोफे पर आकर लेट गई मुझे पता ही नहीं चला कि कम मेरी आँख लग गई मेरी आँख तो तब फुली जब रभी मेरे पास बैट कर मुझे बाजूँ से हिलाते हुए कह रहे थे क्या बात है सुर्भी तो ने इस तरह तो कभी नहीं सोती सब खैरियत तो है मैं आँख मसलते हुए उट बैठी मैंने घड़ी की तरफ देखा तो दंग रह गई मैं पिछले चार घंटों से सो रही थी मैंने कहा रभी मेरा जी घबडा रहा इसलिए सोफी पे आकर लेट गई और मुझे पता ही नहीं चला कि कब आँख लग गई मेरी तवित को देखते हुए रभी घबडा गए थे मैंने रभी से कहा पर मैं अभी भी कुछ ठीक महसूस नहीं कर रही हूँ मेरा जी घबडा रहा है रभी ने ऐसा होना ही था जब तुम सारा सारा दिन किचन में काम करोगी तो ऐसे में तबियत खराब ही होगी तुम्हारी बहन अर्चना कौन सा वर्सो बाद आती है जो तुम उसकी इतनी खातिदारी करती हो हपते में दो बार तो ओ आ ही जाती है सूर्भी अर्चना के बारे में रभी से कुछ बात करना ही चाहती है मगर इसकदर चक्कर आ रहे थे, कि मैं बैठ गई, रभी बोलें, चलो मैं तुम्हें डाक्टर के पास ले चलता हूं, मैंने डाक्टर के पास जाने से मना किया, पर उन्होंने मेरी एक ना सुनी, और ओजब अधस्ती मुझे डाक्टर के पास ले कर गए, डाक्टर ने जब मे पर इन चार सालों में हमें अब खुश खबरी मिली थी इसलिए हम दोनों बहुत खुश थे मैं और रभी दोनों अस्पताल से घर वापस आ गए रभी ने मुझे कहा सुर्भी तुमने आज के बाद घर के किसी भी काम को हाथ नहीं लगाओगी मैं घर के काम के लिए किसी कामवाली को को रख देता हूँ मैंने रभी को कामवाली रखने से मना किया रभी ने कहा अब मैं तुम्हारे एक भी नहीं सुनने वाला बस तुम चुप रहो रभी की बात पर मैं हस पड़ी और कहा अच्छा बाबा आपका दिल जो करे वो ही करिये भगवान ने मुझे इतनी बड़ी खुसकबरी दी इसलिए मैं अपने मन की बात किसी अपने से करना चाहती थी मेरे माँ बाप तो मेरी और अर्चना की साधी के कुछ दिन बाद ही इस दुनिया से चल बसे थी एक बहन ही थी इसलिए मैंने जल्दी से अर्चना के पास फोन मिलाया मैं अपनी बहन अर्चना को अपने प्रेगनंट होने की बात बताई तो वह बहुत खुस हुई उसने कहा कल मैं तुम से मिलने आऊंगी मैंने कहा हाँ हाँ क्यों नहीं रवी के ऑफिस जाने के बाद अर्चना मेरे घर पर आ गई थी और बहुत खुस थी कहने लगी इस मुश्किल वक्त में तुमने इतने अच्छी ख़बर सुनाई है कि मैं मचल उठी मैंने उसे बताया कि डाक्टर ने मुझे बेडरेश्ट के लिए कहा है इसलिए रवी चाहते हैं कि वो घर के काम के लिए कोई नौकरानी रख ले मेरी बात सुन गया अर्चना की आखों में हस्तरत भर आई थी वो मेरी बात को काटते हुए बोली अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो मैं तुमसे एक बात कहूँ मैंने कहा हाँ हाँ बोलो क्या बात है तुम घर के काम के लिए किसी और को काम पर रखने की वज़ाए मुझे ही रख लो मैं तुम्हारे घर का काम अच्छे से कर लूँगे और तुम्हारा ख्याल भी रख लूँगी जो तनखा तुम उसे दोगी बदले में ओ मुझे ही दे देना उससे मेरे घर का खर्चा भी चल जाएगा मैं उसकी बात सुनकर दहल गए थी मैंने कहा भगवान ना करें अर्चना कि तुम मेरे घर नौकरानी का काम करो तुम वैसे ही मेरे घर मेरा ख्याल करने आ जाना हम दोनों बहनों में थोड़ी बहुत बाती हुए और फिर अर्चना थोड़ी देर बाद अपने घर चली गई साम को जब रभी आफिस से घर आएं तो उनके साथ एक नौकरानी थी उन्होंने मुझसे कहा कि आज से घर के सारा काम मालती बाई करेगी ओ अधेड उम्र की आवरत मुझे सही लगी मैंने रभी की बातों पर सहमती में सर हिला दिया था मगर रात को जब सोने के लिए लेटी तो मेरी और अर्चना के बीच जो बात हुई थी वो बताने लगी मैंने रभी से पूछा रभी अगर अर्चना मेरे घर मेरा ख्याल करने आना चाहे तो क्या आप इजाज़त दे देंगे रभी ने मुझे घूरते हुए कहा हर गिज नहीं तुम्हारी आँखों पर तो तुम्हारी बाहन की मोहबत की पट्टी बनी है पर मैं पुरानी बाते भूल नहीं सकता कभी बीते दिन की बाते भी याद कर लिया करो तो तुम्हारे सब कुछ समझ में आ जाएगा रवी के मुझे यासब सुन कर उसकी आँखों में आसू आ गए थे मैं सोच रही थी कि मुझे क्या जरूरत थी अपनी बहन की सारी बाते बताने की कास मैंने अपनी बहन की बातों को नहीं बताया होता तो मुझे यासब नहीं सुनना पड़ता मेरे नौकराने दिन रात घर के सारे काम करती और मैं आराम करती रहती मुझे बहुत खाली वक्त मिलता इन खाली टाइम में मैं अपनी बहन को बुला लिया करती हम दोनों बहने धेर सारी बाते करते धीरे धीरे करके वक्त गुजर रहा था एक दिन रभी मेरे पास आएं और मुझसे कहने लगें सुर्भी एक बहुत बड़ी परिसानी आ गई है मैंने घबडा कर पूछा क्या बात है कौन सी परिसानी है उन्होंने कहा कि मैं आफिस के काम के सिलसिले में मुझे दो दिनों के लिए साहर से बाहर जाना पड़ेगा इसलिए मैं बहुत परिसान हूँ मैं तुम्हें ऐसी हालत में अकेले छोड़ कर नहीं जाना चाहता मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं करूं तो क्या करूं मैंने रवी का हाथ पकड़ते हुए कहा क्या हो गया है आपको आप बेफिक्र हो कर जाए सिर्फ दो ही दिन की तो बात है और आपने तो घर के कामों के लिए नौकरानी भी रख दिया है मैं उसे अपने कमरे में सुला लिया करूंगी रवी बेबसी से मुझे देखते रह गए थे फिर बोले अगर मेरी मजबूरी नहीं होती तो मैं कभी भी तुम्हें इस हालत में छोड़ कर नहीं जाता मैंने रवी को दिलासा दिया तो ओ मेरी बात मान गए और अपने सफर के लिए निकल गए रवी के जाने के बाद मैं सोचने लगी कि कास अर्षना मुझे से मिलने आ जाती तो बहुत अच्छा होता पूरा दिन मैं अर्षना का इंतिजार करते ही रह गई पर वह नहीं आई लेकिन साम्ट के वक्त मेरी नवकरानी ने मुझसे कहा कि मैम साहब आप से मिलने आपकी बहन अर्चना आई है अर्चना का नाम सुनते ही मैं थुस हो गई मैंने कहा कि उसे अंदर भेज दो अर्षना जब मेरे पास मुझसे मिलने आई तो उसकी हालत देखकर मैं हैरान थी उसके चेहरे पर जगा जगा चोट के निसान लगे थे और उसके बाल भी विखरे थे वो मुझसे रो रो कर कहने लगी सुर्वी दी मैं बहुत परिसान हूँ मेरा घर अब तूटने से तो तूँ ही बचा सकती है मेरे पती ने आज मुझे बहुत मारा और बोला कि अब मैं तुम्हें छोड़ दूँगा मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा ऐसे कठी समय में मैं किसका सहारा लूँ मा बाप तो हैं ही नहीं इसलिए मैं तुम्हारे पास आ गई कि अब तुम ही मेरे पती को समझा मैंने कहा हाँ हाँ क्यों नहीं पर रात होने वाली है कल चलेंगे मेरी पास सुनते ही वो रोने लगी उसने कहा नहीं आज ही चलते हैं क्योंकि आज अगर इसका फैसला नहीं हुआ तो अब मैं उसके साथ नहीं रह सकती अपनी बहन की हालत देखकर मुझे रहा नहीं गया मैंने कहा ठीक है चलते हैं मैंने एक काटो रिक्सा बुलाया और हम दोनों बहन अर्चना के घर के लिए निकल गए जब मैं उसके घर पहुंची तो ओ मुझे एक कमरे की तरफ लेकर गई उसने कहा मेरे पती इसी कमरे में है अब तू ही उन्हें समझा सकती है मैंने कहा हाँ हाँ तू फिक्र मत कर मुझसे जितना बंद पड़ेगा मैं कोशिस करूंगी मैं जैसे हूँ उस कमरे के दरवाजे के पास गए अर्चना ने धक्का देकर मुझे उस कमरे में धके लिया और दरवाजे की कुंडी बाहर से लगा दी या सब देखकर तो मैं हैरान रह गई अभी मैं कुछ सोच समझ ना सकी थी कि मैंने कुछ ऐसा देखा जिसे देखकर मेरे रोगटी खड़े हो गए क्योंकि कमरे के अंदर मेरे लाल आँखों से आँसू बहते चले जा रहे थे मैं आज से चार साल पीछे चली गई क्योंकि चार बरस पहले भी मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ था मैं कमरे में बंद थी और रो रो कर अपनी मा को बुला रही थी मा जब कमरे के बाहर आई तो मुझसे कहने लगी सुर्भी आज तुमने जो हुना किया है हम लोग कहीं मुझ दिखाने के काबिल नहीं बचे हैं मैं तुम्हारे बाप को क्या बताऊंगी मैंने कहा मा मेरी गलती इतनी भी बड़ी नहीं है आप मेरी बाप समझने की कोशिज करें मा ने कहा बकवास बंद करो सुर्भी और इसके आगे एक और लग भी मत बोलना क्योंकि तुम्हारे पापा घर पर आ गए हैं तुम्हारी आवाज नहीं आनी चाहिए मैं डरी सहमे थी इसलिए मैं चुप हो गई पापा जब घर आएं तो आते ही हम दोनों बहनों को पूछने लगे तभी मुझे अर्चना की आवाज सुनाए दी अर्चना और मैं दोनों जुड़वे बहने थी अर्चना पापा के पास बैठ गई और कहने लगी क्या हुआ पापा मैं तो यहीं हूँ पापा ने कहा हाँ पर सुरभी कहाँ पर है अर्चना ने कहा मत लीजी उसका नाम उसने आपकी इज़्जट को खराब करने में कोई कसर नहीं छोड़ा है तभी मा की आवाज आई उन्होंने कहा चुप करो अर्चना जाओ पापा के लिए खाना लाओ पापा ने कहा नहीं मैं खाना नहीं खाऊंगा क्या बात है अर्चिना पहले पूरी बात बताओ मैं कमरे में बैठी या सारी बाते सुनकर थर-थर कापने लगी अर्चिना ने कहा पापा मैंने सुर्भी को रंगे हाथ पकड़ लिया है जो गुना उसने किया हवा माफी की काबिल नहीं है या सब देखकर मुझे बरदास्त नहीं हुआ इसलिए मैंने उसे कमरे में बंद कर दिया है पापा एक बात कहूं सुर्भी जैसे आलाद को तो मर ही जाना चाहिए नहीं तो आगे चल कर आपके इज़्जत को खराब करने में कोई कसद नहीं छोड़ेगी थोरी देर खामोसी रही फिर आचानक मेरे कमरे का दरवाजा खुला सामने पापा खड़े थे उन्हें देखकर मैं थर-थर काप रहे थी उन्होंने मेरा हाथ पकड़ते हुए मुझे उठाया ऐसा लग रहा था कि याद तो पापा मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे मेरी हालत देखकर पापा मेरे लिए एक गलास का पानी लाएं और मुझसे कहने लगें सुर्भी पहले यह पानी पियो मैंने कापते हाथों से पानी का गलास पकड़ा और पानी पीने लगी पानी पीने के बाद पापा ने मुझसे कहा अब बताओ क्या बात है घर में किस किसम का तमासा लगा हुआ है उनके बातों पर मैं फूट फूट कर रोने लगी और रोते हुए बोली पापा मैं वा कहीं मैं आपकी कसूर वार हूँ मैंने पहुत बड़ा गुनाह कर दिया है आपकी अच्छी बेटी नहीं हूँ पापा ने मेरे सर पर हाथ रखा और बोला पहले अपना कसूर बताओ मैंने कहा पापा आपने मुझे और अर्चना को जो मुबाइल लाकर दिया था उस पर मैंने फेस्बुक की एक आईडी बनाई फेस्बुक पर मेरी मुलाकात रभी नाम के एक लड़के से हुई मैं उससे बात करने लगी थी बातों ही बातों में हम एक दूसरे को परसंद करने लगे थे फिर उसने अपना मुबाइल नमबर मुझे दे दिया अब रात होते ही हम दोनों फोन पर बात करते पर इस बात की खबर किसी को नहीं थी पर आज जब मैं उससे बात कर रही थी तो बातों में इतनी मगने हो गई थी कि मैंने यह नहीं देखा कि कमरे में कौन आया है क्योंकि बात ही कुछ ऐसी ही थी उसने मुझे बताया कि उसे एक बहुत अच्छी नौकरे मिल गई है और अब हमारी साधी की बात अपने घर में कर सकता है हम दोनों यही सब बाते कर रहे थे तब ही आचानक अर्चना आ गई और हमारी बाते सुन ली और उसने फोन मेरे हाथ से जपट लिया और मुझे इस कमरे में बंद कर दी पापा ने कहा सुर्भी वैसे तो किसी भी गर मर्द से इस तरह रात के वक्त बात करना गुना है यह बात तो तुम्हें अच्छी तरीके से पता होगा मैंने साहमती में अपना सिर हिला दिया था फिर तुमने ऐसा क्यों किया मैंने कहा पापा मैं बहग गई थी पापा ने कहा अच्छा ठीक है मेरी बात उस लड़के से करवाओ मैंने कहा पर फोन तो अर्चना के पास है पापा ने कहा ठीक है जाओ फोन लेकर आओ मैं कमरे से बाहर गई और अर्चना से कहा मुझे मुबाइल दो अर्षिना ने कहा मुझ तोड़ दूंगे अगर तुम्हारा अगर फिर से तुमने मुबाइल का नाम लिया तो मैंने कहा मुबाइल मैं नहीं पापा माग रहे हैं मेरी बात सुनकर ओदंग रह गई फिर बड़ी मुबाइल मेरे हाथ में पकड़ा दिया मैंने रभी का नमबर मिलाया और बोली मेरे पापा तुमसे बात करना चाहते हैं पापा और रभी दोनों एक दूसरे से बात करने लगे पापा ने कहा बेटा मुझे पता चला है कि तुम और सुर्भी एक दूसरी को परसंद करते हो उधर से रवी ने क्या बोला मुझे नहीं समझ में आया पापा ने फोन रख दिया और मुझे से कहा कि वो लड़का तुमसे साधी करना चाहता है और अगले दो दिनों में उसके घर वाले तुम्हें देखने हमारे घर आने वाले हैं पापा की बात सुनकर तो मेरी खुसी का इंतहा न आ रही मैं बहुत खुस थी पापा मुझे कमरे से बाहर लाएं और हम साथ बैटकर खाना खाएं खाना खाते वक्त पापा ने मा को भी यही बात बताई कि कल लड़के वाले सुर्वी को देखने वाले हैं पापा की बात सुनकर मा बहुत खुस हुई पर मैंने देखा अर्चना के चेहरी की रंगत उड़ गई वो मुझे घूर रही थी अगले दिन बड़ी सी गाड़ी हमारे घर के सामने आकर रुकी मुहले वाले देखकर दंग रह गए थे मैं तो खुद ही रवी के घर वालों का रहन साहन देखकर दंग थी वह बहुत ही अच्छे लोग थे रवी के घर वाले मेरे पापा और मेरी मा दोनों को बहुत परसंद आएं और इस तरह मेरा और रवी का रिष्टा तैं हो गया पर अर्चना तो मेरे दूसमर बन गई थी उसने हर मुश्किल कोशिश की थी कि मेरा या रिष्टा ना हो उसने रास्ते में बहुत रोडे अटकाए थे पर अर्चना की हर कोशिस नाकाम हो गए कुछ दिन बाद मेरी और रवी की साधी बड़े धूमधाम से हुई और मैं दुलहन बनकर रवी के घर आ गई रवी बहुत अच्छे थे, मैं उनके साथ बहुत खुश थी कुछ दिन बाद पापा ने अर्चना की भी साधी तै कर दे थी अर्चना का ससुराल मेरे ससुराल के कुछ ही दूरी पर था और उनकी भी साधी हो गई पर जो कुछ भी मेरे साथ अर्चना ने किया था मैंने अर्चना से सारे नाते रिष्टे तोड़ दिये थे पर माबाप की गुजरने के बाद एक दिन अचानक आशना मेरे घर आ गई और उसने बीते दिनों की गलतियों का मुझस से माफी मागने लगी और मैंने भी अपना दिल बड़ा करके उससे माफ कर दिया था अब अर्शना एकसर ही हमारे घर आया करती थी वह मुझे बताती कि उसका पती अच्छा इंसान नहीं है वह एक सराबी है और उसे मारता पीटता रहता है उसके दुख को सुनकर मैं बहुत दुखी हो जाती थी रभी को जब यह बात पता चलती कि अर्चना घर पर आई है तो वह बहुत गुसा करते हैं क्योंकि वह अर्चना की हरकतों से वाकिप थे वह मुझे समझाते हुए कहते हैं सुर्वी तुम्हारी बहाँ अभी भी बदली नहीं है वह वैसी की वैसी ही है इस बात पर मैं उनसे कहती कि नहीं अब वह बदल गई है आप बेवजह बीती हुई बातों को अपने दिल पर लेकर बैठे हैं मगर आज जब अर्चना ने मुझे फिर से अंधेरे कमरे में बंद कर दिया तब मुझे यकीन हुआ सच बात है रवी सच कहते थे वह वाकई में नहीं बदली थी मेरी नजर कमरे की दिवार पर पड़ी तो दिवार पर लाल रंग से लिखा था आज की रात तुम मेरे पती की दुलहन बन जाओ या सब देख कर तो मैं तथर कापने लगी तब ही अचानक मेरे कमरे का दरवाजा खुला और मेरे सामने मेरा बहनोई खड़ा था उसे देखते ही मैं घबड़ा गई वहां आगे बढ़ा मेरे सर पर हाथ रखते हुए कहने लगा सुर्भी तुम्हें घबड़ाने की जरूरत नहीं है चलो आओ मैं तुम्हें तुम्हारे घर पर छोड़ देता हूँ उनकी पास से मुझे हैरत हुई मैंने एक लंबी गहरी सास ली और फिर कहा मैं आप पर कैसे एकीन करूँ आपने तो मेरी बहन की जिन्दगी बरबाद करके रख दी उन्होंने एक लंबी गहरी सास ली और फिर कहा सुर्भी जिन्दगी तो मेरी अर्चना ने तबाह करके रख दी है वह हर वक्त मुझे पर जूटे अलजाम लगाती है मैंने आज तक उस पर कभी हाथ नहीं उठाया सायद वह मेरे साथ रहना ही नहीं चाहती है अपने बहनोई आज तोस्की बात सुनकर तो मैं हैरान हो गई उन्होंने कहा कि जब आज मैं घर आया तो ओ मुझे कहने लगी मैं तुम्हारे लिए एक तोफा रखी हूँ जाओ जाकर कमरे में देख लो मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैं कमरे में आ गया पर तुम्हें देखा तो मैं हैरान था मुझे समझ में आ गया था मैं तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था कि अर्चना अपनी बहन के साथ ऐसा कैसे कर सकती है वह किसी की नहीं है फिर मुझे मेरा बहनोय आज तो मुझे घर लेकर आया था पर घर आते ही सामने का मंजरा देख का मेरे पैरो तलिक से जमीन खिसक गई क्योंकि मेरी बहान मेरे पती को बहलाने की कोशिस कर रही थी जब अर्चना की नजर हम पर पड़ी तो तो वह घबड़ा गई रभी मुझे देखते ही मेरे पास आयें और घबड़ा कर पूछने लगें तुम कहां पर चली गई थी रभी की बातों का जबाब मेरे पहनोई ने दिया था या सब जानने के बाद रभी ने मुझे कहां सुर्भी मैंने तुम्हें बहुत समझाया की अपनी बहान से दूर रहा करो पर तुम्हें तो कुछ समझ में नहीं आता था तुम तो बहन के प्यार में पागल थी सुर्भी मैं तुम्हें बताना चाहता था की क्योंकि मुझे लग रहा था की क्या पता तुम मेरी बातों पर लेकीन करोगी या नहीं करोगी पर आज बता रहा हूँ तुम्हारी बहन अर्षिना जब से मुझे से अकेले मिलती है वो मुझे तुम्हारे खिलाब भड़काने की कोशिश करती है पर सुर्भी मुझे तुम पर खुच से भी ज्यादा विश्वास था और तुम्हें यह लग रहा होगा कि मैं इतना जल्दी वापस कैसे मैं तो दूसरे सहर जा ही रहा था पर अचानक जिस काम के लिए मैं जा रहा था ओकाम अगले महिनी होगा इसलिए मुझे वहाँ से वापस आना पड़ा सुर्भी तुम्हारी बहान तुमसे नफरत करती है वह तुम्हें हम मेरी नजरों में गिरा कर मुझसे साधी करना चाहती है क्योंकि उसकी नजर मुझसे ज्यादा मेरे पैसो पर है इसलिए आज इसने यह सारा नाटक रचा है आज अर्चना की सचाई सब के सामने आ गई थी मेरे बहनोई भी आज अर्चना को छोड़ कर चले गए थे उन्होंने कहा था कि अब मैं इसके साथ नहीं रह सकता मैं इसे तलाग दे दूंगा अर्चना रोते हुए मेरे पुखा देता है तो बहुत बुरा लगता है और उसे कभी भी दिल से माफ नहीं किया जा सकता है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और हाँ वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें धन्यूंगा